हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं बच्चे लोग के लिए बहुत ही स्वादिष्ट और हेल्दी पराठा का रेसिपी लेके आई हूँ, जो कि बच्चे लोग के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो देखिए, ये ये साग देख सकते हैं हरा हरा, तो कौन सा साग है आप लोग बताइए। तो इसी का ही आज पराठा मैं बना के आपको दिखाऊँगी। तो चलिए फ्रेंड्स, पहले कढ़ाई ले लेते हैं। कढ़ाई हमारा गर्म हो गया है और इसमें मैं ऐड कर ली दो चम्मच तेल, सरसों तेल। आप अगर सरसों तेल पसंद नहीं करते तो रिफाइंड तेल भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स थोड़ा सा हल्दी इसमें ऐड कर दी और उसके बाद जो साग को मैं रखी थी हरी हरी साग, अभी ठंड के सीजन में ये पाए जाते हैं, तो ये साग ऐड कर लेंगे। उसके बाद थोड़ा सा मिर्चा पाउडर और थोड़ा सा यहाँ पे मैं धनिया पाउडर ऐड कर रही हूँ और अच्छे से मिला लेते हैं। और ये है फ्रेंड्स मेथी का साग। तो methi ka Paratha मैं आज बनाने जा रही हूँ। तो बच्चे लोग के लिए बहुत ही ये हेल्दी भी है और बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो ठंडा का सीज़न में ये मेथी का साग तो अभी शुरू हो गया है, तो आप लोग methi ka Paratha इस तरह से बना सकते हैं। तो अभी स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे और नमक ऐड करने के बाद अच्छे से इस तरह सा चला लेते हैं। फटाफट दो से तीन मिनट ये लगेगा इसको पकने में। तो लास्ट में मैं यहाँ पे थोड़ा सा जो गरम मसाला है उसको मैं ऐड कर दी और इस तरह सा इसको अच्छे से मिला लेते हैं। और फाइनली हमारा जो मेथी का साग हो गया है और उसको एक बर्तन में निकाल लेते हैं। निकाल के इसको ठंडा कर लेते हैं। उसके बाद इसका जो पराठा है हम लोग बनाएँगे। तो देखिए यहाँ पे एक पतीला में मैं निकाल के रख दी हूँ और इसको ठंडा होने के बाद इसमें हम लोग आटा ऐड करेंगे। तो हमारा जो साग है वो ठंडा हो गया है, तो इसमें मैं आटा ऐड कर रही हूँ। तो यहाँ पे दो से तीन कप मैं यहाँ पे आटा ले रही हूँ। जिस से हम लोग रोटी बनाते हैं वही आटा। आपको मैदा पसंद है तो मैदा से भी बना सकते हैं, लेकिन आटा आटा सबसे बेस्ट होता है, हेल्दी भी है, तो इसीलिए मैं आटा से आज ये पराठा बना रही हूँ मेथी का। तो अच्छा से इस तरह से मिक्स कर लेंगे साग के साथ आटा को, इस तरह से देख सकते हैं, बढ़िया से मिक्स कर लेती हूँ। ये देखिए, अगर आपको नमक कम लग रहा है तो आप थोड़ा सा नमक भी दे सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पे थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते हुए उसका डो बनाएँगे। ये देखिए, और आप चाहे तो मेथी साग को डायरेक्ट इसमें काट के कच्चा ही ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं जब भी methi ka Paratha बनाती हूँ तब इस तरह से ही बनाती हूँ, तब जाके इसका टेस्ट और भी बढ़ जाता है। तो देखिए हमारा डो बनके रेडी हो गया है और इसको थोड़ा देर, बस दो मिनट के लिए इसको ढक्कन लगा के मैं रख देती हूँ।
ये देखिए तो हमारा जो आटा है वो अच्छे से सेट हो जाएगा। दो मिनट के बाद देखिए कितना अच्छा से ये सॉफ्ट हो गया है और अच्छे से सेट हो गया है। और इस तरह से लोई निकाल लेंगे। आपको जितना बड़ा पसंद है उसी हिसाब से आप लोई निकाल लीजिए। और इसमें सूखा आटा लगा के इसको गोल गोल बेल लेते हैं। ज़्यादा मोटा नहीं बेलेंगे या ज़्यादा पतला भी नहीं बेलेंगे, बस थोड़ा सा मीडियम बेलेंगे। तो देखिए हमारा पराठा ये मैं एक बेल के रेडी कर ली हूँ। तो चलिए तवा भी मैं गरम करने रख दी हूँ, तो इसको सेक लेते हैं। तो तवा के ऊपर मैं डाल दूँगी। तवा भी बहुत अच्छे से गर्म हो गया है। तो देखिए अभी एक साइड हल्का सा पक जाने के बाद दूसरा साइड पलट लेंगे। और यहाँ पे देखिए मैं रिफाइंड तेल से इसको सेकूँगी। तो आपको अगर घी पसंद है तो घी भी दे सकते हैं। तो आज मैं रिफाइंड तेल यूज़ कर रही हूँ। तो दोनों साइड इस तरह से एक एक चम्मच रिफाइंड तेल ऐड कर लेंगे इस तरह से। इसको अच्छे से स्प्रेड कर देंगे और आँच को मीडियम में ही रखेंगे। और दोनों साइड अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक इसको इस तरह से प्रेस करते हुए करते हुए इसको पकाएँगे। तो देख सकते हैं बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में। तो देखिए हमारा पराठा बनके रेडी हो गया है। तो इसको एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। तो दूसरा भी मैं बेल के रेडी कर दी हूँ, इसको भी सेक लेते हैं। तो देखिए एक तरफ पकने के बाद दूसरा तरफ निकाल पलट लेंगे। उसके बाद तेल या घी जो भी आपको पसंद है उसको इस तरह से स्प्रेड कर लेंगे। और एक साइड स्प्रेड करके दूसरा साइड फिर पलट लेंगे और दूसरा साइड भी लगा लेते हैं तेल। और अच्छे से दोनों साइड पकने के बाद इसको निकाल लेते हैं। तो फ्रेंड्स ये जो methi ka Paratha खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है, बहुत ही सॉफ्ट होता है। आप घर में एक बार ज़रूर बनाइए और अपने बच्चे लोग को ज़रूर खिलाइएगा। तो देखिए ये भी बन के रेडी हो गया है। देखिए तो कितना सुंदर कलर आ रहा है। इसको भी निकाल लेते हैं प्लेट में। तो आप चाहे तो इसको चटनी के साथ खा सकते हैं, नहीं तो सॉस के साथ। तो मेरे बच्चे लोग को सॉस पसंद है, टमाटो सॉस। तो मैं आज टमाटो सॉस के साथ इसको सर्व करूँगी। तो देखिए इस तरह से सारे बना के रेडी कर लेंगे। तो चलिए अभी इसको सर्व करते हैं टमाटर सॉस के साथ। आपको अगर नारियल का चटनी या धनिया का चटनी पसंद है तो उसके साथ आप लोग एंजॉय कर सकते हैं। तो देखिए ये बहुत ही यम्मी यम्मी लग रहा है। बच्चे लोग को आप लोग टिफिन में ज़रूर दीजिएगा।
तो देख सकते हैं आज का रेसिपी बनके रेडी हो गया है methi ka Paratha और सॉस। आशा करती हूँ आज का रेसिपी आप लोग को पसंद आया होगा। तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साइड में जो बेल आइकन है रेड कलर का, इसको प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी मैं इस तरह से वीडियो बना के अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए और आप उसको एंजॉय कर सके। तो चलिए आज के लिए इतना ही। आशा करती हूँ आप लोग को पसंद आया होगा।